लखनावली गांव में पंचायत कर लोकमन ने संपूर्ण क्षत्रिय समाज को अपशब्द कहे, जो कि निंदनीय है। इस तरह से जातिवाद का जहर घोलने वाले समाज के लिए घातक होते हैं। भारतीय किसान यूनियन लोक शक्ति इसकी निंदा करती है और लोकमन नेताजी से अपने शब्द वापस लेने चाहिए। मास्टर शिवराज सिंह भाटी, राष्ट्रीय अध्यक्ष, भारतीय किसान यूनियन लोक शक्ति।
जय जवान जय किसान, भारतीय किसान लोक शक्ति जिंदाबाद। साथियों, सोशल मीडिया एवं मीडिया के माध्यम से पता चला, अभी चार रोज पहले एक भाजपा नेता पे असामाजिक तत्वों ने, जिसमें शायद कारी और सफ़ेद स्कॉर्पियो का जिक्र आता है, भयंकर प्रहार किया। यहाँ तक कि इतना ज़बरदस्त प्रहार किया कि उसके जान के लाले पड़ गए। आज वो ठीक है, आराम है, उसे अस्पताल में उसका इलाज चल रहा है। और भारतीय किसान यूनियन लोक शक्ति उन आताताइयों के खिलाफ जांच की मांग करती है और जिन्होंने एक कृतज्ञ किया है उनके खिलाफ पुलिस प्रशासन से कार्रवाई की मांग करती है। भारतीय किसान यूनियन किसी भी बरादरी का हो, किसी भी आताताई के साथ नहीं है। उसके बाद कल मैंने सोशल मीडिया के माध्यम से देखा, लोकमन जी जो कभी पहले बसपा के नेता हुआ करते थे, फिर समाजवादी में थे, शायद आज उन्होंने भाजपा ज्वाइन कर ली है। उन्होंने अपने यहाँ ब्राह्मण समाज की पंचायत बुलाई और जिसमें एक ठाकुर समाज को गाली देने का काम किया। वो सांसद जी का, महेश शर्मा जी का चहेता बनना चाहते हैं, तो मैं लोकमन जी से कहना चाहता हूं कि महेश शर्मा जी के शायद इतनी ब्राह्मण बरादरी की वोट नहीं होंगी जितनी राजपूत बरादरी ने महेश शर्मा जी को हर चुनाव में साथ दिया है। 2009 से और अब तक बराबर महेश शर्मा जी की राजपूत बरादरी साथ देती रही। मैं लोकमन जी से कहना चाहूँगा कि वो इस प्रकार का जाति देश का एक विष गौतम बुद्ध नगर में ना घोले। हो सकता है संपूर्ण ब्राह्मण समाज भी लोकमन जी के साथ ना हो और दो चार राजपूत भी ऐसे हों कि जो सांसद जी के साथ ना हो, लेकिन अधिकतम राजपूत समाज सांसद जी के साथ रहा है। चुनाव आने वाला है, जहर ना घोले। मैं जो लोकमन जी ने कहा है कल लखनावली में पंचायत करके राजपूत समाज को गाली दी है, इसकी घोर निंदा करता हूं। और लोकमन जी से भी मैं कहना चाहता हूं कि वे अपने शब्दों को वापस लें। किसी भी जाति पर कुठाराघात करने का उनको कोई अधिकार नहीं है। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।
हमारी खबरों से जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि खबर की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।